सो MKS में आपका स्वागत है। फाइनली आपके अपने स्टेट में गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज के लिए Bsc nursing के फॉर्म निकल चुके हैं। अगर आप गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज से Bsc nursing करना चाहते हो और आपका नाम कमाना चाहते हो, अपने माता-पिता का नाम कमाना चाहते हो, तो यहाँ पर फॉर्म निकल चुके हैं। किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है, एग्जाम डेट क्या रहने वाला है, सिलेबस क्या रहने वाला है, एग्जाम का पैटर्न क्या रहने वाला है, सारी जानकारी यहाँ पर हम आपको देने वाले हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, आपके जो फॉर्म स्टार्ट है आज से ही, अभी से ही स्टार्ट है, यानी कि 19 मई 2023 से आपके फॉर्म स्टार्ट है। और यहाँ पर इसकी जो लास्ट डेट है 5 जून 2023 रहने वाली है। और आपका जो एंट्रेंस एग्जाम होगा, जिसको आप प्रे एग्जाम बोलते हो, और इसी के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में, तो ये है आपके 18 जून 2023। ये देखिए, अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर ये स्टेट कौन सा है, तो ऊपर आप देख पा रहे होंगे ये है आपका झारखंड स्टेट। और लगभग आपने देखा होगा कि हमने कुछ यहाँ पर जो स्टेट आपको बताए थे वहां पर फॉर्म निकल चुके हैं, जैसे कि आपका छत्तीसगढ़ हो गया, फॉर्म निकल चुके हैं, ठीक है। इसके अलावा यूपी हो गया, फॉर्म निकल चुके हैं, बिहार हो गया, फॉर्म निकल चुके हैं, जम्मू एंड कश्मीर हो गया, फॉर्म निकल चुके हैं, और ये आज झारखंड के फॉर्म आ गए। तो अब आपको तैयारी में जुट जाना चाहिए, क्योंकि आप तैयारी करोगे ना तभी यहाँ पर सिलेक्शन पॉसिबल है, नहीं तो आपने देखा होगा कि कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। लेकिन डरना मत, मैं आपके साथ हूँ। जिस प्रकार हमने सिलेक्शन पाया है आपको भी सिलेक्शन दिलवा देंगे, तो ऐसा आपको चिंता बिल्कुल भी नहीं करना है सिलेक्शन को लेकर। तो प्रिय विद्यार्थियों, जैसा कि झारखंड के फॉर्म यहाँ पर निकल गए आज, और यहाँ पर जो एग्जाम पैटर्न है सेम वही है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश ग्रामर से क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। और इन्हीं को देखते हुए नया बैच हमने स्टार्ट करवा दिया है हमारी Online coaching पे। हमारी जो Online coaching है MKS academy, चाहो तो आप घर बैठे ज्वाइन कर सकते हो, और इसको ज्वाइन करना बहुत ही आसान है। अभी जो झारखंड के फॉर्म है अभी स्क्रीन के माध्यम से आपको पूरा दिखाएंगे ताकि आपको और अच्छा क्लियरिफाई हो। और यहाँ पर जो प्रोसीजर रहने वाला है फॉर्म अप्लाई का वो भी हम आपको बताएंगे, और आपके कमेंटों का रिप्लाई भी हम देने वाले हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कि यूट्यूब पर बहुत सारे आपके कमेंट नहीं देखते, ठीक है, लेकिन मैं आपके सारे कमेंट देखूंगा चाहे कितना भी वक्त लगे। और वैसे भी आपको पता ही है कि आपके लिए कितना टाइम मैं देता हूँ, ठीक है। और वैसे भी मेडिकल फील्ड में देखो बहुत सारा काम होता है, ऑपरेशन थिएटर का काम होता है, ठीक है, इमरजेंसी का काम होता है, उन सब के बावजूद भी टाइम निकाल के आपके लिए वीडियो लेकर आता हूँ, क्योंकि आप लोगों का प्यार इतना ज़्यादा है, चाह के भी नहीं रोक सकते हम, ठीक। अब यहाँ पर जो आपके झारखंड के फॉर्म निकले हैं उसका पूरा विवरण आपको हम देने वाले हैं स्टेप बाय स्टेप। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ऑफिशियली वेबसाइट पर हम आ चुके हैं।
जे सी ई सी बी, ठीक है, झारखंड। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। सो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ऑफिशियली वेबसाइट पर हम आ चुके हैं। अब यहाँ पर आने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन आपको करना है, तो आपको यहाँ पर दिखेगा ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 2023 के बारे में पूरा अपडेट। और नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर भी आपको इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आपको दिख जाएंगे, जैसा कि बीएससी नर्सिंग प्रतियोगिता परीक्षा 2023। अब बेसिकली आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक here पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। और आपके जो कमेंट है उनका रिप्लाई भी हम आपको देंगे। तो यहाँ पर जितने भी एंट्रेंस एग्जाम होने वाले हैं उनकी लिस्ट ऑफिशियली आप देख सकते हो। अब थोड़ा सा नीचे आपको जाना है, ये देखिए नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम और सिक्स नंबर पे आपको दिख गया होगा BS nursing, post BS nursing, और जस्ट आपको डेट भी यहाँ पर दिख गई होगी 19 मई 2023। ये स्टार्टिंग डेट है फॉर्म की, 5 जून 2023 क्लोजिंग डेट है, यानी कि लास्ट डेट आपका 5 जून है। अब यहाँ पर अप्लाई आपको करना है तो इसके सामने क्लिक here का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करना है। इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। अब जैसे आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो इसका पूरा प्रोसीजर आपको यहाँ पर मिल जाएगा। अब अप्लाई आपको यहाँ से करना होगा, कोने में आपको अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन दिखाई देगा। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो तो ये पूरा फॉर्म ओपन हो जाता है रजिस्ट्रेशन का। अब यहाँ पर आपको कोर्स सिलेक्ट करना है। अगर आपको बीएससी नर्सिंग करना है तो ऊपर वाला, अगर आपको पोस्ट बीएससी नर्सिंग करना है तो नीचे वाला। तो चलो यहाँ पर बीएससी नर्सिंग के लिए ऊपर वाले पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर अगला है कि क्या आपके पास जो टेन प्लस टू आपने पास की उसमें आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी सब्जेक्ट था, अगर है तो यस आपको कर देना है। अब यहाँ पर पूछा गया है कि इंग्लिश सब्जेक्ट, ठीक है, 45% परसेंटेज होना चाहिए, तो अगर है तो यस कर देना है, ठीक है। अब नाम, ईमेल, मोबाइल नंबर, पासवर्ड ये आपको इंटर कर देना है, ठीक है। उसके बाद सबमिशन यानी कि आपको सबमिट कर देना है। तो इस प्रकार आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। और अधिक जाना है तो यहाँ पर हाउ टू अप्लाई पे क्लिक करके भी देख सकते हो कि कैसे अप्लाई आपको करना है। पूरा स्टेप बाय स्टेप यहाँ पर मेंशन किया हुआ है प्रोसेस। तो इस प्रकार ऑफिशियली मैंने आपको बता दिया कि किस प्रकार आप अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर आप बोलेंगे सर कितना पेमेंट लगेगा, तो चलो नोटिफिकेशन में आपको दिखा देता हूँ।
सो प्रिय विद्यार्थियों, फॉर्म की जो फीस है यहाँ पर बीएस नर्सिंग का नौ सौ रुपये रहने वाला है जनरल ओबीसी कैटेगरी का, ठीक है। और अगर आप एस सी और एस टी में आते हो तो साढ़े चार सौ रुपये। इसी प्रकार पोस्ट बीएस नर्सिंग का देख सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही अच्छी फीस है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, क्योंकि यूपी में तो बहुत ही अधिक फीस था थ्री थाउजेंड, बट आपके यहाँ पर तो मात्र नाइन हंड्रेड फीस है। अब यहाँ पर आपका जो सिलेबस है वो टेलीग्राम पर डाल देंगे। टेलीग्राम का लिंक हमेशा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा होता है। अब यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास होना चाहिए और आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी होना चाहिए, जैसा कि ऊपर आप देख पा रहे होंगे। और आपकी उम्र सत्रह साल यहाँ पर होना चाहिए इकतीस दिसंबर 2023 तक। अब यहाँ पर आपका परसेंटेज 45 होना चाहिए, तो ये फॉर्म आप भर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यहाँ पर आप डेट वगैरह चेकआउट कर सकते हो, ये देखिए। तो 18 जून को आपका एग्ज़ाम है, तैयारी हमने स्टार्ट ही करवा रखी है। MKS academy पर आप ऑनलाइन तैयारी कर सकते हो, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रिय विद्यार्थी आपको मिल जाएगा। अब चलो आपके कमेंट यहाँ पर देख लेते हैं। सो आपके कमेंट यहाँ पर ओपन कर ले। अनुष्का कुमारी, सर बिहार में टोटल कितने नर्सिंग कॉलेज है? इसके ऊपर वीडियो आएगा कि यूपी में कितना है, राजस्थान में कितना है, बिहार में कितना है, उत्तराखंड में कितना है, इसके ऊपर वीडियो आएगा और वो आपको मिलेगा क्योंकि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, बेल आइकन पर प्रेस किया हुआ है। रॉयल सैनी, सर मैं एग्रीकल्चर का स्टूडेंट हूँ, क्या नीट का एग्जाम दे सकता हूँ? नहीं, एग्रीकल्चर वाले नहीं दे सकते रॉयल, ठीक है, only biology physics chemistry English वाले ही दे सकते हैं। और एक का कहना है फीस कितनी है फॉर्म की, तो ये मैंने आपको बता दिया वीडियो में। मनीषा, सर यूपी में गवर्नमेंट जीएनएम के फॉर्म कब तक आएंगे? जीएनएम के लास्ट मई तक वेट करना होगा। झारखंड में अभी तक फॉर्म नहीं निकले क्या? निकल गए एक्टिंग, ठीक है, 19 मई से स्टार्ट है, फॉर्म भर सकते हो झारखंड वाले। और उत्तराखंड में भी निकल गए, छत्तीसगढ़ में भी निकल गए, और सभी की तैयारी स्टार्ट है जैसा कि हमने आपको बोल रखा है। तो बिहार का सबका आपको मिल जाएगा गवर्नमेंट कॉलेज। और बिहार का देखो स्टार्ट है, फॉर्म स्टार्ट है बिहार का भी, ठीक है। लगभग सब जगह फॉर्म आ गए, बस राजस्थान रहा है और पंजाब हरियाणा रहा है, और यहाँ पर भी आ जाएंगे। बस आप तैयारी करो, मैं आपसे यही कहता हूँ हमेशा। और आपके खातिर हमने तैयारी स्टार्ट करवा रखी है, जब आप ही सपोर्ट नहीं करोगे तो फिर कौन करेगा। जेएनएम के यूपी का फॉर्म मैंने आपको बता दिया, लास्ट तक वेट करो मई। झारखंड में आगे फॉर्म, ठीक है, पीजीआई का थोड़ा लेट आएगा अभी, चंडीगढ़ का। और फॉर्म सारे मिलेंगे आपको, क्योंकि ये चैनल फॉर्म का अपडेट देने के लिए ही तो बनाया है ना आपके लिए, चिंता क्यों करते हो। तो सारे कमेंट में देख रहा हूँ यहाँ पर यूपी का, बिहार का, छत्तीसगढ़ का, राजस्थान का, सबका यही है, कीर्ति कुशवाहा, ठीक है।
तो बस आप तैयारी करो ताकि आपका सिलेक्शन हो। सो आपने MKS academy को तो डाउनलोड कर ही लिया होगा, क्योंकि यहीं से आपको तैयारी करनी है और सिलेक्शन आपको यहीं से मिलने वाला है। तो डाउनलोड कर लेना और यहाँ पर ज्वाइन हो जाना ताकि LIVE CLASS, recorded notes, TEST SERIES, OLD PAPER सब आपको मिल सके। अधिक जानकारी के लिए आप इन नंबरों पे what's app कर सकते हो अगर आपको Online coaching लेनी है तो।